चंद्रयान 3 का विक्रम लैंडर आखिर चांड के सतह पर ठीक कहां पर उतरेगा और क्यूं ठीक उसी जगे का चैन किया गया है। हम जानेंगे फिलहाल कुलकता के BITM में हूँ और हमारे साथ तरुन कुमार दास जो की यहाँ पर टेखनिकल एडवाइजर साथी साथ शिक्षक भी हैं इनसे जानेंगे की ठीक यह जो विक्रम लैंडर है दादा यह चांद अगर इसे मान ले चांद की सतह मान ले तो ठीक कहा उतरेगा और क्यों यह हमें एक्स्प्लेइन करेंगे हमारा यह चो मून है राइट करिबन 3400 किलोमेटर इसका डामेटर है तो यह क्या है कि अगर मैं इसका यह इक्वेटर माल लूँ तो वहां से साथ पोल जाएंगे राइट तो यह साथ पोल मतलब एक्षियल ही जो होगा जितने जनकरी हम लोगों को हैं कि 650 किलोमेटर फॉंट से वह 650 किलोमेटर तक यह पोजिशन में वह साथ पोल के असपास उतरेंगे लेकिन एकदम पर से नीचे अगर मैं पॉइंट ले लूँ वहां से करिबन सारे 600 किलोमेटर दूरी में तो इसी जाएगा में उतर के हमारा में टर्गेट के है कि यह सॉफ्ट लेंडिंग जो 2019 में हम लोग बहुत कोसिस किया था थोरा के लिए थोरा सा विब्राट हुआ था लेकिन इस बार हमारा उम्मिद वरपूर है कि यह सॉफ्ट लेंडिंग हम लोग सकसेस्पूली करेंगे और हमारा यह विक्रम जो लेंड क को रोविंग कराना यह हमारा one of the main targets है जो कि हम लोग उस साउथ पुल में और वही जगा है जो दूसरा कोई country अभी तक भेजा नहीं तो हमारा उम्मिद भरपूर है जब भी हम लोग राजिया के बार में हम लोग सून रहे हैं उसके बार में हम बात नहीं करेगा लेकिन इंडिया की जो calculation है इस रोग की जो हमारा schedule है उसी को उससर अगर हम चले तो हम ज़रूर उसमें land करेंगे recent करेंगे बुले मैं यह जानना चाहती हूँ कि चांद की सते आपने कहा 3400 का किलोमेटर का यह करें अब उसमें हम ठीक यहां पर 650 किलोमेटर दूर क्यों सालग पॉल से land करेंगे हैं यह हमारा तो उसी जागे में जाना परेगा जहां पर हम जब उतरेगा उसमाए उसमाए सानलाइट गिरे हमारा 14 दिन मतलब देखिए हमारा एक दिन मतलब प्रिधिव का चोदा दिन है तो इस चोदा दिन अगर हमको संलाइट मेना चाहिए झिसमाँ को वही सब कुछ एकदम अनुकूल रनना चाहिए घ़र जैसे हम लोगों का एकदम ठीक टटक रहे जैसे हमारा solar panel में ठीक टाक काम करें, इसलिए जो विक्रम लैंडर है, उसमें solar panel है, और वो solar panel काम करता रहा है, इसलिए चायन इस ठीक जगे का इसलिए हुआ है, कि वहीं पर सूरज की रोशनी सबसे पहले गिरुए, इसलिए हम लोग वही जगा चून लिया है, देखिए ये जगा में ल पर पूर है कि वो लोग हम कर पाएंगे, और और क्या-क्या कारण है, जैसे कि आप बता रहे थे कि आईस की बात हो रही थी, कि वहाँ पर बात है कि जब हम लोग मून इंप्रेक्ट प्रोब, म.I.P. जब मून इंप्रेक्ट प्रोब चंद्रोजान 1 में जब हम लोग किये थे, तो उसमें हम लोग सबसे पहले पृतिवी बासी को बोला दिया थे, देखो भाई, यहां पर क्रिस्टलाइन फॉर्म है, हमारा इसमें यह है कि जिसको बोलता है, पानी है, तो यह पानी जो है, इसका तो सबुद मिल गया था, लेकिन पानी लिक्ट फॉर्म में नहीं ह वो आइस फॉर्म में, क्रिस्टलाइन फॉर्म में है, ऐसा ऐसा क्रिटर है जहां पर टेमपरेचर माइनस 172 भी आ है, तो उसे जागा में ऐसा भी कुछ है, जो हम लोगों को पता नहीं है, तो अभी जनकारी यह है, कि हाँ, अगर यह सब ऐसा हमारा मून मिशन होते रहें, हो सकते है कि ऐसा पानी का कोई बहुत भंड़ा रमलों के मिल जाए, कोई स्टोरिज मिल जाए, ऐसा भी होता है कि हिलियम 3, जो एक हिलियम जो आपको एलिमेंट है, उसका एक तो आईसोटोप है, वो ऐसा है ना, कि उसमें अगर हम नुकलियर रियक्टर के अंदर उसको रि मिशन जारी रहे, तो अगर उसका भी शंदन हम लोग को मिल जाए, वो अनुशंदन भी हम लोग कर सकते हैं, यही सब उम्मीद है कि हमारा मून मिशन जैसा मून मिशन हम लोगों को ऐसा ऐसा लेवल पर पहुंच देगा हमारी इंडिया को, जो सच्ची में गरब की बात है, और इसलिए यह 23 अगस्ट हम लोगों के लिए एक गरब की दीन है, सारा दुनिया को हम लोग दिखा सकते हैं, कि येस, वो इंडियन केंडू, बिल्कुल, तो यही कारण है कि चांद की सते पर ठीक साउथ पोल के नजदीक विक्रम लेंडर उतरने की कोशिश करेगा,